दिमागी पहली के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आईए पहलियां शुरू करते हैं। नमबर वन पहली। दोस्तों आलोक अपनी छुट्या मनाने के लिए वेह बस से राजस्थान गूमने का प्लान बनाता है। लेकिन जब वेह अपनी बस पकड़ने के लिए बस स्टेंड जाता है तो उसे पता चलता है कि वेह अपनी बस की टिकिट कहीं खो चुका है। और यह भी भूल चुका है कि कौन सी बस राजस्थान जाएगी। क्या आप इन तीनों बसों को देख कर बता सकते हैं कि इन में से कौन सी बस राजस्थान जाएगी। जल्दी से अपने जवाब कमेंट में दीजिए। ज्यादा समय लेने के लिए आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है आपने जवाब ढून लिया होगा। दोस्तों सेकंड नमबर की बस जो है वो राजस्थान जाएगी। क्योंकि उसकी नमबर प्लेड जो है वो आरजे से शुरू होती है और आरजे राजस्थान का कोड है। चलिए दूसरी पहली की और चलते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि इस फोन में कितनी गलतिया है और क्या गलतिया है। जल्दी से अपने जवाब कमेंट में दे, ज्यादा समय के लिए वीडियो पोज भी कर सकते हैं। दोस्तों उमीद है आपने जवाब ढूंड लिया होगा। दोस्तों इस फोन में दो गलतिया है। नमबर वन इसका नाइन नमबर का जो बटन है वहाँ पर फोर लिखा हुआ है। और नमबर टू है अगर आपने ध्यान दिया होगा तो इस गड़ी में जो टाइम हो रहा है वो हो रहा है 10 बज कर 60 मिनट यानि की 10 बज कर 69 मिनट होता है और इस फोन के टाइम में 60 लिखा हुआ है जो की गलत है। चलिए तीसरी पहली की और चलते हैं एक जुवेलरी की दुकान में चोरी हो जाती है और चोर चोरी करकर सामने की एक स्कुल में भाग जाता है। पुलिस शक के नजरिये से इस्कुल से इन तीन लोगों को पकड़ कर लाती है। क्या आप बता सकते हैं कि इन तीनों में से चोर कौन है। जल्दी से अपने जवाब कमेंट में दे अगर आपको ज्यादा समय की ज़रत है तो वीडियो को आप पोज भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपका IQ लेवल स्ट्रोंग होगा तो आपने आंसर में इस बीच वाली लेडि को चुना होगा। क्योंकि दोस्तों साइड में ये जो दोनों बच्चे हैं ये दोनों स्कुल के बच्चे हैं। क्योंकि इन दोनों के पास स्कुल के बैग हैं और बीच वाली लेडि के पास पर्स है जिसमें की चोरी का सामान है और वह सामने से भाग कर स्कुल में आकर छिपी है। चाहिए दोस्तों आखरी पहली देखते हैं। दोस्तों मान लिजिए कि आपको एक रास्ता पार करना है। आपके पास ये तीन रास्ते हैं। पहले रास्ते में आपके सामने आग के अंगारे हैं। दूसरे रास्ते में आपके सामने लोहे की किले पड़ी है। और तीसरे रास्ते में आपके सामने नोकीले काँच खड़े हैं तो दोस्तों आप इन तीनों में से कौन सा रास्ता चुनेंगे जवाब दोस्तों इसी इमेज में छिपा हुआ है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप इसका जवाब ढूंड लेंगे तो दोस्तों उम्मीद है जवाब ढूंड लिया होगा दोस्तों अगर आपका जवाब बीच वाला रास्ता है तो आपका जवाब बिलकुल सही है क्योंकि अगर आपने बीच के रास्ते में कीले देखी होगी तो वो आड़ी पड़ी हुई है और आड़ी किलो पर चलने से कोई भी नुकसान नहीं होता है अगर आपने सही जवाब दिया है तो आपका IQ लेवल काफी स्ट्रोंग है दोस्तों आपने कितनी पहेलियों का सही जवाब दिया हमें कमेंट में जरूर बताएं और इसी प्रकार की और पहेलियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें क्योंकि इन एनिमेशन्स को बनाने में काफी समय लगता है इसी के साथ जल्दी हाजिर होंगे और नए वीडियो के साथ दन्यवाद